नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel fantasy cricket clash में। आज हम बात करेंगे जो फोर्थ मुकाबला होने वाला है द 100 का, इसके बारे में डिटेल से इस मुकाबले के बारे में चर्चा करने वाले इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों यदि आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। साथ में दोस्तों थोड़ी सी मैं टैक्स के बारे में चर्चा करना चाहूंगा। जी हाँ दोस्तों, कल जीएसटी काउंसिल की मीटिंग हुई और फैंटेसी गेमिंग पर 28% जीएसटी लगाने का दोस्तों निर्णय लिया गया। अब होगा क्या दोस्तों, जैसे ही आप 100 रुपए यदि डिपॉजिट करते हो तो आपके अकाउंट में मात्र 72 रुपए ही आएंगे, 28% सरकार काट लेगी। उसके अलावा यदि आप उस 72 से दोस्तों जीत गए और मान लीजिए आप 100 जीत गए तो फिर सरकार आपसे 30% फिर काट लेगी। यदि मैं मोटा मोटा बताऊं तो आपसे कुल मिलाकर 58% टैक्स सरकार ले रही है। अब क्या दोस्तों ये निर्णय सही है या गलत है, मुझे वीडियो पर कमेंट कर कर बताइएगा। और यदि आप इसके बारे में आप डिटेल से वीडियो चाहते हो तो मुझे आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपके लिए वीडियो रेडी कर दूंगा। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले हम टेलीग्राम के बारे में। दोस्तों जिस भाई ने भी हमारा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया वो ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आफ्टर टॉस सभी अपडेट मैं आपके लिए टेलीग्राम पर ही प्रोवाइड कराता हूँ, तो प्लीज आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। फ्री गिव अवे, जी हाँ दोस्तों, फ्री गिव अवे आपके लिए आज के इंडिया के मुकाबले में भी है और इस मुकाबले में भी गिव अवे मिलने वाला है, तो प्लीज आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के बेस्ट कॉम्बिनेशन आपके लिए टेलीग्राम पर ही मैं प्रोवाइड कराता हूं। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले वेन्यू के बारे में। आप देखोगे हेडिंगली लीड्स में मुकाबला खेले जाने वाला है। आमतौर पर ये अच्छा स्कोरिंग विकेट है। जी हाँ दोस्तों, आमतौर पर अच्छा स्कोरिंग विकेट है और आप देखोगे एवरेज भी यहाँ पर 181 निकल कर आता है। यहाँ पर देखोगे टोटल 63 मुकाबले खेले गए। पहले बल्लेबाजी करती हुई दोस्तों 39 मुकाबले और सेकंड बल्लेबाजी करती हुई 23 मुकाबले भी किए हैं। बात करें दोस्तों पेसर वर्सेस स्पिनर की, तो पेसर का बोलबाला रहता है दोस्तों, स्पिनर का इतना ज्यादा बोलबाला यहाँ पर नहीं रहता। पेसर के मैं विकेट मिलने की दोस्तों एक रीजन बता भी चुका हूं कि पेस बॉलर आपके लिए डेथ ओवर में गेंदबाजी करने वाला है, मिडिल ओवर्स में गेंदबाजी करने वाला है और शुरुआत में, तो वहां पर सब जो शुरुआत में और दोस्तों डेथ ओवर में होता है ना, वहां पर विकेट मिलने के चांसेस सबसे ज्यादा रहते हैं, इसलिए पेस बॉलर को विकेट मिलने के चांसेस थोड़े से बढ़ जाते हैं। बात करें दोस्तों वेन्यू पर स्कोरिंग पैटर्न के बारे में, तो 150 और 150 से नीचे 12 बार स्कोर देखने को मिला है, 152 169 8 बार, 170 189 19 बार और 190 एबव यदि आप देखोगे ना तो 24 बार स्कोर देखने को मिला है। तो आप समझ सकते हो कि अच्छा स्कोरिंग वेन्यू आपके लिए होने वाला है, तो इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा। और दोस्तों खास बात आपने यहाँ पर एक बात देखी होगी द 100 में कि यहाँ पर विकेट भी गिरते चलते हैं और रन भी बनते चलते हैं। तो आप ऐसा मत सोचिएगा कि विकेट गिरेंगे तो शायद स्कोर ना बने, यहाँ पर दोनों ही काम होते हैं, विकेट भी गिरते हैं और रन भी बनते हैं। आप देखोगे यहाँ पर रिसेंट जो मुकाबले यहाँ पर इस वेन्यू पर खेले गए तो पेस बॉलर ने यहाँ पर 6 विकेट और स्पिनर ने 7 विकेट, यहाँ पर लगभग मामला बराबर रहा था। और स्कोर भी आप देखोगे 180 बना था, पहले बल्लेबाजी करती 170 बना था, फिर 180 बना दोस्तों, 102 बना पाई। यहाँ पर 12 विकेट पेस बॉलर, तो स्पिनर दोस्तों मात्र 1 विकेट यहाँ पर निकाल पाया था। इससे अगला मुकाबला 195 और 197 बनाकर चेस हुआ था। यहाँ पर भी यदि आप देखोगे तो स्पिनर को कोई विकेट नहीं मिला था, जबकि पेस बॉलर को 7 विकेट मिले थे। अगला मुकाबला आप देखोगे 224 और यहाँ पर 198 ऑलमोस्ट बना लिए थे, 6 विकेट और 3 विकेट। यहाँ पर यदि आपने इन मुकाबलों में ध्यान दिया होगा ना, तो सबसे लोएस्ट स्कोर आप इसमें क्या लग रहा है, सबसे लोएस्ट स्कोर आपको लग रहा है 180। जी हाँ दोस्तों, 180 यहाँ पर सबसे लोएस्ट है खेले गए लास्ट के 4 T20 match में। तो आप समझ सकते हो कि बल्लेबाजी के लिए वेन्यू बहुत अच्छी है और स्पिनर का इतना डोमिनेशन देखने को नहीं मिला जितना कि पेस बॉलर को। तो मोटे मोटे शब्दों में कहूं दोस्तों, बल्लेबाजी और पेस बॉलर दोनों आपके लिए इंपैक्ट डालने वाले हैं, इस बात को आप थोड़ा सा ध्यान में रखकर चल सकते हो। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर अब हम हेड टू हेड मुकाबलों के बारे में। तो यहाँ पर आप देखोगे हेड टू हेड दो मुकाबले खेले गए हैं, दोनों ने ही एक एक मुकाबला विन किया है। यहाँ पर आप देखोगे 169 बनाए थे तो 137 दोस्तों BPH बना पाई थी बर्मिंघम फोनिक्स। यहाँ पर आप देखोगे एडम लिथ 56 रन, 53 रन एडम हुज और डेविड बीजे 34 रन प्लस 4 विकेट, 3 विकेट थे शायद। यहाँ पर आप देखोगे 1 विकेट आदिल रशीद। उसके बाद हममोड का 10 रन, वेनी हॉवल, मोइन अली 2 विकेट चटकाए थे, टॉम हेल्म को 1 विकेट यहाँ पर मिला था। यदि इनकी तरफ से आप देखोगे तो यहाँ पर सिर्फ एक ही प्लेयर है जो प्रिक्शन खेल रहे हैं। और यहाँ पर आप देखोगे लिविंगस्टन देखोगे तो आप यहाँ पर लिविंगस्टन को 3 विकेट मिले, वेनी होवेल को फिर 2 विकेट मिले और एडम मिलने को 2 विकेट और केन रिचर्डसन के भी विकेट थे दोस्तों 2। तो केन रिचर्डसन आपके लिए खेलते हुए नजर आ जाएंगे। और भी मैं जो भी अपडेट आएगी आफ्टर टॉस टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा, तो प्लीज आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर माई फेबल के बारे में। इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डाउनलोड कर आपके लिए RAJ123 code डालना है। जैसे ही आप कोड डालोगे हमारी तरफ से 100 रुपए का आपके लिए कैश बोनस दे दिया जाएगा। और फर्स्ट टाइम आप जितना भी डिपॉजिट करते हो ना, डबल हम आपके लिए देने वाले हैं, तो आप एक बार जरूर से ट्राई कर कर देख सकते हो। लोएस्ट एंट्री फीस है, लो कंपटीशन है और दोस्तों उसके अलावा आपके लिए इंस्टेंट विड्रॉ मिल जाएगा 1 से 2 मिनट में, तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। बहुत शानदार एप्लीकेशन है रहने वाली है आपके लिए। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों दोनों ही टीमों के संभावित 11 बैटिंग ऑर्डर लास्ट परफॉर्मेंस के बारे में। तो दोस्तों अभी लास्ट परफॉर्मेंस 0 है क्योंकि अभी खेलना चालू नहीं किया। यहाँ पर आप देखोगे टॉम बेंटन ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे एडम लिथ के साथ। टॉम बेंटन ने 2 मुकाबले खेले हैं, हेड टू हेड 44 रन बनाए हैं, 22 के एवरेज से। वेन्यू पर एक मुकाबला 4 रन, वेन्यू पर इतना खास नहीं है लेकिन हेड टू हेड आप इन्हें चुन सकते हो। उसके बाद आप देखोगे Adam Lyth head to head एक मुकाबला मात्र खेला है, उसमें इन्होंने 56 रन बनाए, 56 का एवरेज है इनका। और वेन्यू पर आप देखोगे 6 मुकाबलों में, सॉरी ये गलत टाइप हो गया शायद यहाँ पर। उसके बाद आप देखोगे मैथ्यू शॉर्ट पहला है आपके लिए खेलते हुए नजर आ जाएंगे। मैथ्यू शॉर्ट कोई मुकाबला वेन्यू पर नहीं खेले और दोस्तों यहाँ पर हेड टू हेड कोई मुकाबला नहीं खेले। मैथ्यू शॉर्ट के बारे में आपके लिए बता दूं, ये लेफ्ट हैंडर से बल्लेबाजी करते हुए नजर, सॉरी मैथ्यू शॉर्ट आपके लिए गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे शुरुआत में। उसके अलावा ये बल्लेबाजी भी करेंगे, नंबर 3 पर बल्लेबाजी करेंगे। और दोस्तों राइट हैंड से बल्लेबाजी करते हैं, बहुत अच्छे बल्लेबाज हैं, आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। इंडिया की विकेट इन्हें इतना सूट नहीं कर रही थी जितना दोस्तों यहाँ पर ये विकेट सूट करेगी, क्योंकि ये ऐसी ही कंडीशन के लिए बल्लेबाज हैं। तो मैथ्यू शॉर्ट को आप ट्राई कर सकते हो। और ग्रैंड लीग यदि आप ट्राई कर रहे हो ना, तो ग्रैंड लीग में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी इन्हें दे सकते हो। उसके बाद देखोगे आप Adam Hughes, head to head एक मुकाबला 53 रन है, एवरेज 53 है। वेन्यू पर 9 मुकाबलों में 222 रन है, 24 का एवरेज। इंपोर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं एडम हुज, आप एडम हुज को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद आप देखोगे बेन स्टोक्स, दोस्तों अभी रिसेंटली काफी अच्छा खेल कर आ रहे हैं, टेस्ट मैच में काफी अच्छा खेले थे, हालांकि थोड़ा सा खेलने पर डाउट है, लेकिन जो भी होगा ना आफ्टर टॉस में क्लियर कर दूंगा Telegram पर। आप इनका देखोगे तो हेड टू हेड कोई मुकाबला नहीं खेले, वेन्यू पर 2 मुकाबलों में 95 रन है, 95 का एवरेज है। और दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे तो एक विकेट इन्होंने निकाला था। उसके बाद यदि आप देखोगे ओली रॉबिन्सन, ये इंपोर्टेंट चॉइस आपके लिए हो सकती है, खासकर ग्रैंड लीग के हिसाब से। स्मॉल लीग के हिसाब से तो इतनी अच्छी चॉइस नहीं है, लेकिन ग्रैंड लीग के हिसाब से इंपोर्टेंट चॉइस हो सकती है। यहाँ पर आप देखोगे हेड टू हेड कोई मुकाबला इनका नहीं है, लेकिन वेन्यू पर 2 मुकाबलों में 120 रन है, 120 का एवरेज है, 60 का एवरेज है दोस्तों, और इन्होंने विकेट भी इसके साथ निकाले थे। उसके बाद आप देखोगे बेस डी लेडे, इंपोर्टेंट प्लेयर है दोस्तों। आमतौर पर ये अपनी नीदरलैंड टीम के लिए खेलते हैं शायद, तो तब ऊपर बल्लेबाजी करते हैं, लेकिन यहाँ पर आपके लिए नीचे बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। नीचे बल्लेबाजी करेंगे तो दोस्तों शायद इतनी बल्लेबाजी ना आए, लेकिन प्लेयर आपके लिए अच्छे हो सकते हैं। इनका आप देखोगे बेस्ट डी लेडे का वेन्यू पर एक मुकाबला खेला है, एक विकेट निकाला है, और डेथ ओवर में कुछ गेंदबाजी करने वाले हैं दोस्तों, बल्लेबाजी भी अच्छी है करते हैं। उसके बाद आप देखोगे Wayne Parnell, Parnell head to head तो नहीं खेले, लेकिन आप देखोगे तो वेन्यू पर 3 मुकाबलों में 63 रन है और साथ में ही 5 विकेट है, तो इंपोर्टेंट प्लेयर में वेन पार्नेल को आप नोट कर सकते हो। उसके बाद Adil Rashid, Adil Rashid head to head 2 मुकाबलों में 1 विकेट चटकाया और वेन्यू पर दोस्तों 4 मुकाबलों में इनके 4 विकेट हैं, तो आदिल रशीद को आप ट्राई कर सकते हो। ये पूरे मैं T20 का रिकॉर्ड लाया हूं दोस्तों, द 100 का रिकॉर्ड नहीं लाया। वेन्यू पर इन्होंने 40 मैच खेले, 43 विकेट निकाले। तो मैं पूरे दोस्तों यहाँ पर वेन्यू का पूरा रिकॉर्ड लाया हूं T20 का। रेस टोपली आप देखोगे इंपोर्टेंट गेंदबाज है, शुरुआत में आपके लिए गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। लगभग 2 ओवर शुरुआत में करेंगे, 1 ओवर ये डेथ ओवर में करने वाले हैं। उसके बाद आप देखोगे हेड टू हेड तो इनका नहीं है, लेकिन वेन्यू पर एक मुकाबला खेला है, उसमें इन्हें विकेट नहीं मिला। उसके बाद आप देखोगे ब्रेंडन केस यहाँ पर 0-0 है और वेन्यू पर 6 मुकाबलों में ब्रेंडन केस के दोस्तों 3 विकेट हैं, तो ब्रेंडन केस इंपोर्टेंट हो जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर राइस टोपली आपके लिए डेथ ओवर में करेंगे, ये आपको मिडिल ओवर्स में, बेन पार्नेल 1 ओवर शुरुआत में करेंगे और लगभग 2 ओवर ये डेथ ओवर में कर सकते हैं। बेस्ट डी लीड है दोस्तों, शुरुआत में कम करेंगे, डेथ ओवर और मिडिल ओवर्स में ज्यादा गेंदबाजी करेंगे। ओली रॉबिन्सन भी आपके लिए शुरुआत में ही गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। अब इनकी तरफ से यदि इंपोर्टेंट प्लेयर के बारे में बात करें तो टैम बेंटन है, टैम बेंटन के बाद आप देखोगे तो यहाँ पर बेन स्टोक्स है, बेन स्टोक्स के बाद बेस्ट डी लेडे है, बेन पार्नेल है, रईस टोपली है। रईस टोपली के अलावा और दोस्तों इनकी तरफ से आप एडम लिथ और मैथ्यू शॉर्ट, आप इनको भी इंपोर्टेंट प्लेयर में रख सकते हो। तो 1 2 3 4 5, 5 के बाद ये दोस्तों 7 प्लेयर लगभग इंपोर्टेंट है। अब हमें दोस्तों फिर थोड़ा फिल्टर लगाना पड़ेगा ना, जो बेस्ट है उनमें से भी बेस्ट छांटना पड़ेगा, तो आप समझ सकते हो। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों अब हम बर्मिंघम फॉनेक्स के बारे में। तो बिल सिम्ड आपके लिए ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। अच्छे प्लेयर हैं दोस्तों, अपनी हार्ड हिटिंग के लिए जाने जाते हैं। 2 मुकाबलों में 15 रन है दोस्तों, 7 का एवरेज है। वेन्यू पर एक मुकाबले में 0 रन कुछ नहीं है दोस्तों यहाँ पर। उसके बाद ब्रेंडन डकेट दोस्तों, ये भी अभी टेस्ट सीरीज का हिस्सा थे और काफी अच्छा ये खेले थे। लेफ्ट हैंडेड से बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे और दोस्तों तब भी ये डोमेस्टिक खेलते हैं ना, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। आप देखोगे हेड टू हेड 2 मुकाबलों में 105 रन है और दोस्तों इसके अलावा आप देखोगे वेन्यू पर 7 मुकाबलों में 201 40 का एवरेज। इंपोर्टेंट प्लेयर है, नोट कर लीजिएगा। और ग्रैंड लीग में यदि आप इन्हें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देना चाहते हो तो दे सकते हो। नंबर 3 पर आते हैं आपके लिए मोइन अली। मोइन अली का थोड़ा दोस्तों बैटिंग ऑर्डर देखना पड़ेगा हमें, इसलिए बोल रहा हूं कि आपके लिए जो कंफर्म कैप्टन वाइस कैप्टन और बैटिंग ऑर्डर आएगा ना, आफ्टर टॉस टेलीग्राम पर अपडेट करूंगा, तो प्लीज आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। यदि आप यहाँ पर देखोगे एक मुकाबलों में इन्होंने 1 विकेट निकाला है, साथ में दोस्तों सॉरी 2 विकेट निकाले एक मुकाबले में। वेन्यू पर इनका इतना कुछ रिकॉर्ड नहीं है, तो मोइन अली आपके लिए इंपोर्टेंट हो सकते हैं यदि यहीं पर बल्लेबाजी करते हैं। नंबर 3 पर ही बल्लेबाजी करते हैं मोइन अली, तो आपके लिए काफी इंपोर्टेंट हो सकते हैं। तो मोइन अली के बारे में अपडेट मैं टेलीग्राम पर करूंगा कि इन्हें कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी देना है या नहीं देना है। उसके बाद आप देखोगे लियाम लिविंगस्टन। लियाम लिविंगस्टन काफी इंपोर्टेंट प्लेयर है, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर लीजिएगा। हेड टू हेड 2 मुकाबले खेले, 97 रन, 97 का ही एवरेज है और आप देखोगे 3 विकेट भी है। वेन्यू पर 8 मुकाबलों में 228 रन और दोस्तों 32 का एवरेज है और 6 विकेट है। तो आपके लिए बेस्ट चॉइस हो सकती है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए। और यदि आप स्मॉल लीग में इन्हें ट्राई नहीं कर रहे हैं ना कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में, तो ग्रैंड लीग में जरूर आप इन्हें ट्राई करना। उसके बाद आप देखोगे Chris Benjamin head to head में एक मुकाबले में 12 रन है और वेन्यू पर 2 मुकाबलों में 55 रन है, ठीक ठाक ऑप्शन है। लेकिन सदाब खान ये इंपोर्टेंट ऑप्शन है दोस्तों। आपने PSL में देखा होगा टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं और विकेटें निकालते हैं, लेकिन यहाँ पर शायद आपके लिए टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हुए नजर ना आए, लेकिन विकेट तो निकालते हुए नजर आ जाएंगे। शुरुआत में गेंदबाजी करेंगे, लगभग 2 ओवर ये शुरुआत में करने वाले हैं और संभवतः 1 ओवर ये डेथ ओवर में भी कर सकते हैं। आप देखोगे हेड टू हेड इनका रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन वेन्यू पर 3 मुकाबलों में 32 रन है और 3 विकेट है। तो सदाब खान आपके लिए कुल मिलाकर इंपोर्टेंट प्लेयर है, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। क्रिस मोस्ले के बारे में पहले देख लेते हैं। हेड टू हेड इनका रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन वेन्यू पर आप देखोगे 3 मुकाबलों में 91 रन है, 45 का एवरेज है और दोस्तों एवरेज भी 5 विकेट भी इन्होंने निकाले हैं। उसके बाद आप देखो क्रिस वोक्स का हेड टू हेड तो नहीं है, लेकिन वेन्यू पर 2 मुकाबलों में 4 विकेट। दोस्तों यदि इंडिया जो इंग्लैंड जो फिफ्थ टेस्ट मैच जीती है ना, वो क्रिस वोक्स की ही वजह से जीती है। क्रिस वोक्स ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया और दोस्तों विकेट निकाल कर दिए, तब टीम को जरूरत थी। उसके बाद आप देखो टॉम हेल्म 2 मुकाबलों में हेड टू हेड 3 विकेट हैं और वेन्यू पर एक मुकाबले में 2 विकेट। टॉम हेल्म आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है दोस्तों। ये भी आपके लिए कम से कम एक ओवर डेथ ओवर में करेंगे। एक ओवर इन the sense समझिएगा 5 बॉल है, यहाँ ओवर 6 बॉलों का नहीं होता, यहाँ ओवर 5 बॉलों का होता है, तो इस बात को आप थोड़ा सा समझकर चल सकते हो। उसके बाद हेनरी ब्रुक्स हैं, इतना कुछ खास नहीं है दोस्तों, लेकिन एक एवरेज प्लेयर आपके लिए हो सकते हैं। एडम मिलने ये आपको इंपोर्टेंट प्लेयर हो सकते हैं। एडम मिलने शुरुआत में गेंदबाजी करेंगे और मिडिल ओवर्स में करेंगे, डेथ ओवर में कम गेंदबाजी करेंगे। हेड टू हेड एक मुकाबले में 2 विकेट निकाले हैं और वेन्यू पर एक मुकाबले में 2 विकेट हैं। तो आपके लिए यहाँ पर मैं इंपोर्टेंट प्लेयर बता दूं तो बिल सिम्ड है इंपोर्टेंट प्लेयर। बिल सिम्ड के बाद आप देखोगे ब्रेंडन डकेट है, ये भी आपके लिए इंपोर्टेंट है। और फिर मोइन अली और लियाम लिविंगस्टन, एक 4 लाइन से हैं। फिर उसके बाद आप देखोगे सदाब खान, ये भी काफी इंपोर्टेंट है। सदाब खान के बाद आप देखो क्रिस वोक्स, ये भी काफी इंपोर्टेंट है। तो 1 2 3 4 5 6, 6 लगभग इनकी तरफ से हो गए, 7 उनकी तरफ से हो गए। तो टोटल प्लेयर हो गए दोस्तों आपके लिए इंपोर्टेंट कितने, 13। अब 13 में से भी हमें 11 छाटना है दोस्तों, वो 11 लकी कौन से रहने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों अब हम हमारी टीम के बारे में। दोस्तों कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी मैं यहाँ पर एडिट कर नहीं ला पाया, लेकिन मैं आपके लिए ऑप्शन यहीं पर बता दूंगा। सबसे पहले आप देखोगे टॉम बेंटन को मैंने ट्राई किया है, उसके बाद लियाम लिविंगस्टन है, ब्रेंडन डकेट है और हैरी ब्रुक है। उसके बाद यदि आप देखोगे हैरी ब्रुक का भी कल खेलना कंफर्म नहीं है दोस्तों, ये खेलेंगे तो अपडेट मैं टेलीग्राम पर करूंगा, तो प्लीज आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ऑलराउंडर सेक्शन में सदाब खान है, बेस्ट लीडे है, मोइन अली है और बेन स्टोक्स है। उनके उसके अलावा when Parnell है, क्रिस वोक्स है और केन रिचर्डसन है। ये दोस्तों अभी मैं आपके लिए आइडिया दे रहा हूं। अब कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की सेफ ऑप्शन, तो सबसे पहले सेफ ऑप्शन में रखूंगा दोस्तों यहाँ पर लियाम लिविंगस्टन। लियाम लिविंगस्टन के बाद दोस्तों मैं रखूंगा मोइन अली, मोइन अली के बाद रखूंगा मैं दोस्तों यहाँ पर बेन स्टोक्स। तो ये मेरे 3 सेफ ऑप्शन है। अब रिस्की ऑप्शन में आप देखोगे तो मेरे रिस्की ऑप्शन में रहने वाले हैं सदाब खान, बेस्ट डी लेडे हैं रिस्की 2 ऑप्शन दोस्तों, और उसके अलावा दोस्तों ब्रेंडन डकेट, ये रिस्की ऑप्शन है। और दोस्तों हैरी ब्रुक खेलते हैं तो अपडेट मैं टेलीग्राम पर करूंगा, प्लीज आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। और जो फाइनल टीम आपके लिए मिलने वाली है विद कैप्टन वाइस कैप्टन, वो भी आपको टेलीग्राम पर ही मिलने वाली है, तो प्लीज आप टेलीग्राम ज्वाइन करना हमारा बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।